नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। यूपी फ्री राशन ताज़ा खबर। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के उत्तर प्रदेश राज्य के यदि आप भी अधीन आते हैं, आपका भी उत्तर प्रदेश का एपीएल, बीपीएल, अंत्योदय कोई सा भी ration card बना हुआ है और आप सरकार से फ्री राशन का लाभ प्राप्त कर रहे हैं, आज की यह जानकारी आपके लिए ताज़ा खबर बहुत ही महत्वपूर्ण है। अब इस महीने से दोस्तों, अब इस महीने से फ्री राशन नहीं दिया जाएगा ration card धारकों को। कुछ ऐसे ज़िले हैं जिनमें राशन की पाबंदी लगा दी गई है। अब क्या कारण है पाबंदी लगाने का, क्यों नहीं अब फ्री राशन दिया जाएगा और यदि दिया गया तो किन ration card धारकों को दिया जाएगा, ये संपूर्ण जानकारी आज आप इस वीडियो के माध्यम से जानने वाले हैं। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले हमारा आपसे एक छोटा सा निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन है सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सकें। चलिए दोस्तों, यहाँ पर वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं और यूपी फ्री राशन की जो ताज़ा खबर है वह आपको दे देते हैं। ration card लाभार्थियों के लिए एक बड़ी खबर आई है। इस महीने में यूपी के कई ज़िले ऐसे हैं जिनमें खाद्य आपूर्ति विभाग ने 11,000 क्विंटल राशन नहीं वितरण किया जाएगा। यानी कि इस बार ration card धारकों को बिना राशन के रहना पड़ सकता है। जैसे उन्हें पहले नमक, चना, गेहूं, दाल, चावल आदि ये फ्री राशन मिल रहा था, अब नहीं मिल सकता। यह राशन कई कार्ड धारकों के लिए बुरी खबर है, ration card धारकों के लिए है। फ्री राशन योजनाओं के तहत सरकार का क्या नया नियम है और क्या बदलाव किए गए हैं, यह बताया गया है, आपके लिए जानना जरूरी है, आपको बताते हैं। ration card के नए नियमों के तहत ration card धारकों को सात किलो तो गेहूं और दोस्तों 28 किलो चावल दिया जाएगा। अगर आप उत्तर प्रदेश राज्य के अधीन आते हैं तो आपको भी इस महीने से राशन नहीं दिया जा सकेगा। किस महीने से आपको ये लाभ मिलने वाला है इसकी जानकारी भी आपको दी जाएगी। सात किलो गेहूं और 28 किलो चावल यानी कि कुल मिलाकर 35 किलो राशन आप भारत के किसी भी राज्य के रहने वाले हों आपको वितरण किया जाएगा, यह लाभ आपको दिया जाएगा। लेकिन इसके लिए आपको दो किलो यानी कि दो रुपये किलो गेहूं और तीन रुपये किलो के चावल के दाम के हिसाब से आप राशन ले पाएंगे, आपको ये राशन दिया जा सकेगा। यह लाभ दोस्तों समझिएगा, यह लाभ आपको मार्च 2023 तक मिलेगा, दिया जाएगा। ration card लाभार्थियों को इस महीने में फ्री राशन मिलने की संभावनाएं बहुत ही कम नज़र आ रही है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि उत्तर प्रदेश के 15 करोड़ से अधिक ration card धारकों को सरकार की तरफ से राशन नहीं मिल पाएगा। केंद्र और राज्य सरकार की तरफ से उत्तर प्रदेश उर्वरक आपूर्ति विभाग ने 11,000 क्विंटल राशन की कटौती की गई है, जिसके कारण ration card धारकों को राशन नहीं दिया जा सकता है। यानी कि इस राशन के तहत मिलने वाली खाद्य सामग्री जिसमें गेहूं, चावल, नमक, चीनी आदि, चना, ये सभी कट चुके हैं, ये लाभ नहीं दिए जा सकेंगे। अब बात करते हैं लेटेस्ट न्यूज़ क्या है। लेटेस्ट न्यूज़ के मुताबिक उत्तर प्रदेश के चित्रकूट सदर प्रखंड के 35 कोटेदारों ने विभाग पर समय पर राशन रा, दोस्तों राशन ना देने का आरोप लगाया है। राशन वितरण करने की प्रक्रिया की समय सीमा को बढ़ाने की भी मांग की गई है। ration card धारकों को बड़ा झटका इसलिए भी लग रहा है क्योंकि इस महीने में उन्हें राशन नहीं वितरण किया जाएगा। चित्रकूट प्रखंड के अड़सठ कोटेदारों को गोदाम से राशन वितरण किया गया। इसके बाद जो अन्य कोटेदार थे उन्हें राशन नहीं दिया गया, गोदाम को बंद कर दिया गया। यानी कि एक जिले के ग्यारह हज़ार क्विंटल राशन कट कर दिया गया। अब पैंसठ कोटेदार ऐसे हैं जो ration card धारकों को राशन वितरण नहीं कर पाएंगे। जिला चित्रकूट सदर प्रखंड के गोदाम प्रभारी ने जानकारी देते हुए बताया कि इस बार चित्रकूट जिले के ग्यारह हज़ार ग्यारह हज़ार क्विंटल राशन की कटौती कर दी गई है, जिसके तहत ration card धारकों को राशन नहीं दिया जाएगा। इसकी जानकारी जिला अधिकारी को भी दे दी गई है। दोस्तों यहाँ पर फ्री राशन अगले महीने तक वितरण किया जा सकता है, यानी कि जो फ्री राशन है वह आपको सितंबर महीने तक वितरण किया जा सकता है। यदि जानकारी को लेकर मन में कोई सवाल है, कोई डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं। सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। यदि आपको हमारी जानकारी पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। लास्ट में निवेदन नहीं करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।